मनिपति पर आपका स्वागत है इस वीडियो में मैं रेलेज इंडिया जो कि टाटा ग्रोग की कमपनी है उसके ओपर चर्चा करूंगा रेलेज इंडिया टाटा केमिकल की सबसीडिरी है और यह एग्रो केमिकल सेक्टर से बिलॉंग करती है इनका प्रमुख व्यासा है घरेलू क्रॉप प्रेटेक्शन जिसमें पेस्टिसाइड्स हैं सीड ट्रीटमेंट केमिकल हैं और हाउसवोल्ड प्रोडक्ट से मतलब इतनास्थ प्रोडक्ट है दूसरा घरेलू के साथ भारत के साथ साथ यह भी देशों में भी इनका व्यापार है यह 70 से ज़ादा देशों में निर्यात करते हैं निर्यात करने में इनकी सामगरियां हैं प्रमुख उत्पाद हैं, इंसेफ्टी साइट और फार्मूलेशन्स, ये contract manufacturing के उत्पाद भी निर्याद करते हैं, contract manufacturing, foreign currency कमाने का बहुत ही अच्छा तरीका भी बन गया है, और बहुत कंपनियां ये कार करती है, मालीजी एक company है, वो अपने एक chemical उत्पाद बनवाना चाहती है, तो वो company अपना formula दे देगी, chemical उत्पाद का और उसको रैलिस बनाके company को देगा, इससे company को भी फायदा होता है, क्योंकि इंडिया में उनको सस्ते दर पे उत्पाद बन जाता है, और रैलिस को भी पायदा होता है, विदेशी मुद्रा में उनकी आयर होती है, और product business के साथ साथ ये अलग से, सेम infrastructure से ये अलग आयर भी कर सकते हैं, तो contract manufacturing को आफ सर्विसेज मान लें, क्योंकि ये client के दिये गिये निर्दोसर कर आधार पे बनाई जाती है, contract manufacturing के अंतर गतिये crop protection chemical, specialty chemical, polymer, intermediaries बनाते हैं, साथ ही साथ plant growth nutrient के कारोबार में भी कंपनी है, और ये बोरेक्स यूरोप के products को भी इंडिया में marketing करती है, अभी तक जो हमने देखा उसमें से contract manufacturing services में आती है, बाकी दो उनके उत्पाद हैं, जैसे insecticide, pesticide ये सब उत्पाद हैं कंपनी के, इनके साथ company Agree Services में भी है, और Geo Green नाम के organic compost को भी launch किया है, organic food आजकल काफी trend में हैं, क्योंकि उनसे वो environment friendly होते हैं, और सरीर के लिए भी फायदे मंद होता है, तो ये एक अच्छा initiative है company का, दूसरा किसानों की मदद के लिए company ने अंगूर, चिली और पॉमेग्रेनेट यानि अनार, इनका yield बनाने के लिए, उनका उत्पाद बढ़ाने के लिए, समृधिक रिसी को launch किया है, समृधिक रिसी योजना के तहट किसानों को काफी फायदा होता है, इन फलों का उत्पाद बढ़ा के, और साथ ही साथ company को भी फायदा होता है, भईश में अगर company और उत्पादों में समृधिक इसी को लाती है, तो ये बहुत ही अच्छा होगा company के लिए भी, जो सबसे एहम बात मुझे इस company के अच्छी लगती है, वह यह है कि 1500 डीलर और 40,000 रिटेलर के जर्ये, ये पूरे भारत वर्स में फैली हुई है, भारत के 80% से ज़्यादा जीलों में company के उत्पाद मिल जाते हैं, ये बहुत ही अच्छी बात है, और इंका एक definite advantage है दूसरे company के खिलाप, बतलब इतना बड़ा distribution network दूसरे companyों में बहुत कम ही देखा जाता है, तो रैलीज के लिए ये बहुत ही अच्छी बात है, यहाँ पे रैलीज इंडिया गुरूप में आप एक agrochemical की leading company देख रहे हैं, साथ ही साथ ये company भारत वर्स में फैली हुई है, दूसरी टाटा गुरूप की company है, तीसरी contract manufacturing भी करती है, अत्रिप्त आय के लिए, चोथी इंके product विदेशों में भी निर्यात होते हैं, और घरेलू छेत में भी इंका एक अच्छा स्थान है, तो रैलीज इंडिया के इंजिनवाला जी के portfolio में भी है, वीडियो के description में आपको मेरे website का link मिल जाएगा, जहां पे जाके आप टाटा गुरूप के बाकी company हो, उसके साथ, HDFC, बजाज, विरला, इंके listed company के बारे में भी जानकारी पा सकते हैं, उनके बारे में मैं अलग से वीडियो भी बनाऊंगा और अपने YouTube चैनल पर upload करूँगा, तो भईस में upload किये जाने वाले वीडियो की जानकारी के लिए आप मनीपती YouTube चैनल पर subscribe करिए, subscribe करना बहुत ही आसान है, वीडियो के नीचे एक subscribe बटन है, आप उसपे click करिएगा, click के बाद आपको एक घंटी दिखाई देगी, आप उस से देख सकते हैं, यहां आपकी जानकारी के लिए बता दू, मैं से भी पंजुरित नहीं हूँ, इस वीडियो में जो भी जानकारी दी गई है, वो मेरे खुद के research के लिए है, और मैं से साजा करता हूँ, ताकि दुसरों को भी मदद मिल सके, धन्यवाद